नमस्कार किसान साथियों, स्वागत है आपका Patel Farmer यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, प्याज की हरी पत्तियों की खेती कम समय में अधिक प्रॉफिट देने वाली फसल है और इसकी खेती इतना आसान है कि कोई भी नया फार्मर इसे बहुत ही आसानी से कर सकता है और कम समय में बहुत अधिक लाभ कमा सकता है। दोस्तों, हर साल सीजन में हम इसकी खेती करते आ रहे हैं और इसी अनुभव को आज के इस वीडियो में हम आप लोगों के साथ शेयर करने वाले हैं कि किस तरह से प्याज की हरी पत्तियों की खेती किया जाता है, कौन-कौन सी वो विधि है, सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाला है। तो इसके लिए आप इस वीडियो को पूरा Aakhri Tak जरूर देखना और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर BEL icon पर प्रेस कर लेना। दोस्तों, प्याज की हरी पत्तियों की खेती मुख्यतः दो तरह से किया जाता है, जिसमें पहली विधि है प्याज के कंद से खेती करना और दूसरा विधि है बीज से नर्सरी तैयार कर खेती करना। दोस्तों, किसी भी विधि से खेती करने के लिए चार महत्वपूर्ण जानकारी होना बहुत ही आवश्यक है, जिसमें सबसे पहला है इसकी खेती करने के लिए सही समय कौन सा होना चाहिए, और इसमें दूसरा है कि कौन सी बीमारियां इसमें लगता है और उसके उपाय क्या हैं, और तीसरी महत्वपूर्ण जानकारी है कि इसमें लागत कितना आता है, और चौथी जो महत्वपूर्ण जानकारी है कि इसको लगाने के क्या-क्या फ़ायदे हैं और प्रॉफिट कितना होता है। दोस्तों, इन चारों पॉइंट को एक एक कर हम पूरे डिटेल में समझेंगे, जिससे कोई भी बड़ी आसानी से प्याज की हरी पत्तियों की एक सफल खेती कर सकता है। तो बात करते हैं सबसे पहले पॉइंट की कि प्याज की हरी पत्तियों की खेती कब किया जाता है। दोस्तों, प्याज की हरी पत्तियों की खेती में अधिक उत्पादन के लिए ज़्यादातर कंद विधि से खेती किया जाता है, जिसमें पुराने सूखे हुए मीडियम साइज के प्याज की बुआई किया जाता है और इस विधि से खेती सितंबर, अक्टूबर और नवंबर, दिसंबर इन चार महीनों में किया जाता है और बहुत ही कम समय में लगभग 20 से 25 दिनों में फसल तैयार हो जाता है। दोस्तों, प्याज की फसल में पाले को सहन करने की क्षमता रहता है और इन महीनों में इसकी खेती कर अच्छा उत्पादन लिया जा सकता है और साथ ही प्याज की हरी पत्तियों का बाजार भाव भी इन महीनों बहुत ही अच्छा रहता है, जिससे इसकी खेती में बहुत अधिक लाभ होता है। जबकि दूसरी विधि में अक्टूबर नवंबर में प्याज की नर्सरी की तैयारी शुरू की जाती है और रोपाई दिसंबर, जनवरी और फरवरी में किया जाता है। इस विधि में फसल तैयार होने के लिए काफ़ी समय लगता है और जिस समय फसल तैयार होता है उस समय बाजार भाव भी थोड़ा सा कम रहता है। तो दोस्तों, दूसरी जो महत्वपूर्ण जानकारी है कि इसमें रोग एवं बीमारियां कौन सा लगता है। दोस्तों, प्याज की खेती में जो सबसे बड़ा रोग लगता है वो है फंगस, जिसे पौधे की पत्तियां पीली होकर सूखने लगता है।
बदलते मौसम के कारण या फिर अत्यधिक सिंचाई करने से नमी की अधिकता के कारण पौधे में फंगस जैसे रोग लग जाता है और पत्तियां पीली पड़कर सूखने लगता है। इसके अलावा इसमें सामान्य कीटों का प्रकोप भी हो सकता है और इसके उपचार के लिए पौधे की छोटी अवस्था में ही फंगिसाइड और एक टॉनिक का मिश्रण लेकर इसमें स्प्रे करना चाहिए, जिससे इस प्रॉब्लम से छुटकारा मिल सकता है। तो दोस्तों, तीसरी जो जानकारी है कि इसमें लागत कितना आता है। तो लागत की बात की जाए तो कंद वाली विधि में डिपेंड करता है कि कौन से साइज़ के कंद का इस्तेमाल किया जा रहा है और मार्केट में प्याज के कंद किस रेट पे मिल रहा है। यदि मार्केट में कंद का भाव कम है तो मीडियम साइज़ के कंद का चुनाव करना चाहिए और अगर कंद का भाव महंगा है तो छोटे कंद का चुनाव करना चाहिए, जिससे लागत कम लगेगा। दोस्तों, कंद वाली विधि से खेती करने से कम समय में बिना अधिक देखभाल किए जितना लागत लगता है उसके तीन से चार गुना रिटर्न बहुत ही आसानी से मिल जाता है। उसी तरह से पौधे की रोपाई विधि से खेती करने से कम लागत से अधिक उत्पादन और अधिक लाभ मिल जाता है, लेकिन इस विधि में बहुत ही अधिक समय लग जाता है, इसलिए हरी पत्तियों के लिए कंद वाली विधि बहुत ही अच्छा रहता है। तो दोस्तों, चौथी जो महत्वपूर्ण जानकारी है कि इसकी खेती करने के और क्या-क्या फ़ायदे हैं और प्रॉफिट कितना होता है। दोस्तों, दोनों विधि से खेती करने के दो दो फायदे हैं, जिसमें कंद वाली विधि से खेती करने से जो सबसे पहला फ़ायदा है कि कम समय में हरी पत्तियों का अधिक उत्पादन मिलता है और मार्केट में बहुत ही अच्छा डिमांड रहने से इसमें प्रॉफिट बहुत ही ज़्यादा होता है। और दूसरा है, इसमें कंद वाली विधि से खेती कर प्याज के बीज तैयार किए जाते हैं, जिससे आप इसमें बीज भी तैयार कर सकते हैं और इसमें अधिक लाभ ले सकते हैं। और पौधे वाली विधि में भी हरी पत्तियों का बहुत ही अच्छा उत्पादन होता है। और दूसरा इसमें कि इसमें इसी विधि से ही प्याज के कंद की खेती किया जाता है। दोस्तों, प्याज की खेती में कभी भी कोई घाटा नहीं उठाना पड़ता और इसमें प्रॉफिट बहुत ही अच्छा होता है। तो दोस्तों, बस आज के इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना और वीडियो को अपने दोस्तों, मित्रों और सभी किसान भाइयों के पास शेयर ज़रूर करना। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।